नेक्स्ट polymer है हमारा Rubber. Rubber भी दो टाइप के होते हैं हमारे, natural rubber and synthetic rubber. जो नेचर में मिलेंगे उसे कहेंगे नेचुरल Rubber, जो लेबोरेटरी में बनाएंगे या इंडस्ट्री में बनाएंगे वो होगा हमारा सिंथेटिक Rubber. अब देख लेते हैं नेचुरल Rubber का मोनोमर क्या होगा हमारा, आइसोप्रीन। आइसोप्रीन का स्ट्रक्चर कैसा था, हमने कैसा बनाना था, अल्टरनेट करके डबल बॉन्ड वन थ्री ब्यूटाडाइन और उसके एक पोजीशन पे लगाना आइसो मतलब सेम सेम, यानी कार्बन कार्बन है तो एक कार्बन का ही ग्रुप लगेगा। ये क्या है हमारा आइसोप्रीन का स्ट्रक्चर। नेचुरल मोनोमर, नेचुरल polymer का मोनोमर क्या है, आइसोप्रीन। जब ये कनेक्ट होंगे, डबल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड कन्वर्ट होगा सिंगल, ये सिंगल में आ जाएगा डबल, तब क्या होगा, इसमें जीआई पॉसिबल है। जब जीआई बनेगा तो जो सिस फॉर्म का बनेगा उसी को कहेंगे हम नेचुरल Rubber, ट्रांस वाले को नहीं कहेंगे। ट्रांस फॉर्म का बना उसे कहते हैं हम गुटा पर्चा। जो नेचुरल Rubber है कैसा होता है, उसके बीच में बहुत ही वीक वंडरवॉल फोर्स है, बहुत ही वीक है, इसकी वजह से उसको हम जितना भी चाहे स्ट्रेच कर सकते हैं, स्ट्रेच लाइक ए स्प्रिंग, बहुत ही इलास्टिक प्रॉपर्टी है। क्या है हमारा नेचुरल Rubber, दोबारा बोलें, नेचुरल Rubber के अंदर कौन सी प्रॉपर्टी होती है, इलास्टिक प्रॉपर्टी, बहुत ज़्यादा इलास्टिक है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं हम लोग, इलास्टोमर। स्प्रिंग जैसे बहुत लंबा स्ट्रेच हो सकता है। तो इसके बहुत सारे यूजेस हैं। ये कैसे बनता है, ये जो नेचर में नेचुरल है तो किससे बनेगा, बार्क ऑफ Rubber. एक बार पॉज करके इसको रीड करें, ये एनसीईआरटी के लाइन्स हैं, अगर आपने रीड कर लिया तो आते हैं। ये कैसे मैन्युफैक्चर होता है, जो Rubber है, लेटेक्स है, उसको क्या करेंगे, पानी में डालेंगे, डिस्पर्जन फेज बनाएंगे तो उसमें थोड़ा सा उससे वो बनेगा। अगर ये नेचुरल है तो कहाँ कहाँ पे ये मिलेंगे इसके ट्री, इंडिया में Sri Lanka, Indonesia, Malaysia and South America. ये सब जनरल नॉलेज के लिए है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतना इंपॉर्टेंट नहीं है कि कहाँ कहाँ मिलेंगे, ये ज्योग्राफी का क्वेश्चन है, केमिस्ट्री का नहीं। तो नेचुरल Rubber में कैसा होगा, ये लीनियर होगा, किसका है मोनोमर, ये मोनोमर इसका क्या है, आइसोप्रीन। आइसोप्रीन का स्ट्रक्चर हमने ड्रॉ किया है कई बार, दोबारा आप ड्रॉ करें ये हो जाएगा। फिर जब कनेक्ट होंगे, हमने देखा था डबल बॉन्ड फैल जाता है, एक बार इधर एक बार इधर, जहाँ पे कनेक्ट हुआ तो सीरीज बनेगा, ये भी डबल बॉन्ड इधर कनेक्ट हुआ तो सीरीज, इधर बना तो बीच में क्या आ जाएगा, एक डबल बॉन्ड। दोबारा देखें हम लोगों ने कैसे पढ़ा था, डबल बॉन्ड को ऐसे दो पार्ट में कर देना है, ये डबल बॉन्ड इधर और इधर, तो इधर जो आएगा एक बॉन्ड ऑलरेडी था तो बीच में क्या आ जाएगा, एक और पाई बॉन्ड, यहाँ से ये polymer बनेगा, लेफ्ट साइड और राइट साइड से polymer, बीच में आया डबल बॉन्ड, तो डबल बॉन्ड में क्या हो सकता है, जीआई सिस फॉर्म का बनेगा, तभी हम क्या बोलेंगे उसको, नेचुरल Rubber. अगर ट्रांसफॉर्म हुआ तो क्या बोला जाएगा, बोलो, अभी हमने देखा था गुटा पर्चा। इसका यूज़ क्या है, ट्रांसफॉर्म को डेंटिस्ट यूज़ करते हैं दांत में फिलिंग, जब हम हमारे दांत में होल हो जाता है, कैविटी हो जाती है, तो उसमें क्या फिल करते हैं हम लोग, गुटा पर्चा, that is a transform of the isoprene.
नेचुरल Rubber बहुत ही ज़्यादा कैसा होता है, फ्लेक्सिबल, तो उसको क्या बनाना है, थोड़ा हार्ड बनाना है, जैसे हम उसको यूज़ कर सकते हैं टायर में या हेयर बैंड में, तो उसके लिए वो प्रॉपर्टी क्या होती है, जब उसको थोड़ा टफ बनाएं या थोड़ा उसको इलास्टिसिटी उसकी कम करें, अच्छा सा स्ट्रेंथ दें, तो उसको कहेंगे हम लोग वल्कनाइजेशन। वल्कनाइजेशन क्या होता है, उसके अंदर हम क्या डाल देते हैं, सल्फर। एक लेयर और दूसरे लेयर के बीच में क्रॉस लिंक में सल्फर आ जाएगा, तो सल्फर को डालने की प्रोसेस को क्या कहेंगे, वल्कनाइजेशन। पढ़ो, in this process raw rubber is mixed with the small amount of sulphur के साथ मिक्स किया और उसको गर्म कर दिया। जो हम एक्सटर्नली सल्फर यूज़ कर रहे हैं वो क्या करेगा, थोड़ा क्रॉस लिंक करेगा और थोड़ा टफ बना देगा। वन से थ्री परसेंट सल्फर यूज़ करते हैं Rubber बैंड में, और टायर बहुत ही टफ होता है जो रोड पे चलेगा, पहाड़ियों पे, तो क्या है वो five percent sulphur is use in the tyre rubber. क्यों यूज़ कर रहे हैं हम लोग इसके अंदर सल्फर, क्योंकि जो रॉ Rubber बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल होता है, इस वजह से उसकी फ्लेक्सिबिलिटी को थोड़ा सा कम करने के लिए, उसको स्ट्रेंथ देने के लिए यूज़ करेंगे। एल्कीन हो या ऐसे वाले पाई बॉन्ड हो, तो उसके अंदर कौन सा कैटलिस्ट डालते हैं हम लोग, जिंगला नाटा कैटलिस्ट, पेरोक्साइड वाला भी है और ये क्या है हमारा जिंगला नाटा कैटलिस्ट। तो जिंगला नाटा कैटलिस्ट का स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हैं, कैसा होगा इसका स्ट्रक्चर, इस कैटलिस्ट का नाम लिखते हैं, कैसा होगा, ये एल्युमिनियम है, उसके साथ तीन साइड इथाइल, मतलब C H two C H three, और इसके साथ ऐड करेंगे हम लोग T I C L four, या कहीं पे लिखा हो सकता है T I C L three, तो दोनों ही ठीक है। अब आ जाते हैं हम लोग सिंथेटिक Rubber. जो सिंथेटिक Rubber होगा वो भी क्या है, एक polymer है, पढ़ लेते हैं। Which is capable of getting stretch to the twice of its length. हम सिंथेसाइज, हम इसको बना रहे हैं तो उसकी क्वालिटी अच्छी करेंगे तो कैसा होगा, अपनी अपनी लेंथ से भी डबल जगह स्ट्रेच हो सकता है। स्ट्रेच होने के बाद वो अपनी पोजीशन पे भी आ सकता है वापस, जैसे ही हमने उसके फोर्स को हटा दिया। सिंथेटिक Rubber होमोपॉलीमर भी हो सकता है और ये कोपॉलीमर भी हो सकता है, बहुत सारे, क्योंकि हम लोग इसको बना रहे हैं लेबोरेटरी में तो अच्छी अच्छी क्वालिटी का होगा। तो पहला देखते हैं ब्यूटाडाइन। ब्यूटाडाइन फर्स्ट केस लिया हमने ब्यूटाडाइन। ब्यूटाडाइन का मतलब क्या है, चार कार्बन होंगे, वन और थ्री पोजीशन पे क्या होंगे उसके डबल बॉन्ड। तो जब ये कनेक्ट हो रहा है तो ये वाला पार्ट इधर से कनेक्ट हुआ, अगर नंबरिंग करें तो one two three four, one वाला कनेक्ट हो रहा है फोर वाला, तो उसको क्या बोलेंगे, वन फोर एडिशन। वैसे ही यहाँ पे जो हमारा था नेचुरल वाले में भी polymer कहाँ से बने थे, वन पोजीशन से फोर पोजीशन पे, तो कौन सा एडिशन होगा, ये भी वन फोर एडिशन ही होगा। और कैटलिस्ट क्या था, जिंगला नाटा कैटलिस्ट।
नेचुरल Rubber में सिस फॉर्म था किसका? आइसोप्रीन का। अब देखते हैं सिंथेटिक में। सिंथेटिक में ब्यूटाडाइन है, आइसोप्रीन वाला पार्ट नहीं है। तो क्या बनेगा इसमें? ये वाले पार्ट जो कंबाइन होंगे ये भी बनेगा सिस फॉर्म। तो क्या बोलेंगे इसको? Cis butadiene. लिया था हमने नियोप्रीन, फटाफट बताएँ नियोप्रीन का हमारा मोनोमर क्या था या ट्रिक बनाया था? नियो मतलब नौ, नौ मतलब ज़्यादा, यानी ये polymer है, तो इसका मोनोमर क्या होगा? क्लोरोप्रीन, यानी सी एस थ्री की जगह क्या आ जाएगा? एक क्लोरीन। ये बन गया हमारा chloroprene. Double bond, single double bond, ये डबल बॉन्ड इधर सिंगल बनाएगा और बीच में क्या आ जाएगा? डबल बॉन्ड। तो देखो जहाँ सिंगल था रेजोनेंस की तरह वहाँ पे क्या आ जाएगा? डबल बॉन्ड, ये इधर कनेक्ट होते जाएंगे। ये बन गया हमारा नियोप्रीन। इस स्ट्रक्चर में अगर मोनोमर यूनिट छांटना हो तो कैसे छाटेंगे? जो रिपीट, जो यूनिट बार बार रिपीट हो रही हो, तो कैसे देखेंगे? ये कार्बन है, कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड, यहाँ तक हुआ एक यूनिट, फिर बाद में बिल्कुल सेम चीज़ ही रिपीट हो रही है, तो ये हो गया हमारा मोनोमर। मोनोमर में कितने कार्बन दिख रहे हैं हमें? चार कार्बन। तो हम क्या ड्रॉ कर लेंगे ऐसे, चार कार्बन है, क्लोरीन वहीं पे होगा, जहाँ पे डबल बॉन्ड है वहाँ क्या बनाना है? सिंगल बॉन्ड, और जहाँ सिंगल है वहाँ बनाएंगे हम लोग ऐसे डबल बॉन्ड। तो ये है हमारा मोनोमर। polymer से मोनोमर बनाने के लिए ये ध्यान रखेंगे, क्योंकि जो कनेक्ट हो रहा है यानी पहले पाई बॉन्ड होगा तभी वो कनेक्ट होंगे। तो प्रैक्टिस करें, आएगा नहीं आएगा तो प्लीज़ बताएं, इसको हम सेपरेट भी डिस्कस कर लेंगे। बूना एन, बूना एन का मोनोमर, बूना मतलब चार, वन थ्री ब्यूटाडाइन, एन मतलब नाइट्राइल वाला पार्ट होगा एक्राइलो नाइट्राइल। वन थ्री ब्यूटाडाइन अगर सिर्फ अपने आप से कनेक्ट होगा तो ऊपर हमने देखा है एक्राइलोनाइट्राइल पॉली एक्राइलोनाइट्राइल बनेगा अगर सिंगल सिंगल कनेक्ट हुआ। पर ये दोनों आपस में कनेक्ट होंगे तो कैसा ड्रॉ करेंगे? लिखते हैं ऐसे डबल बॉन्ड, इधर आ गया सी एन। अब इन दोनों को कनेक्ट करके बनाना है तो पहले एज it is लिख लेते हैं, यहाँ पे सी एन। तो जहाँ डबल बॉन्ड था ये डबल बॉन्ड इधर शिफ्ट होगा और इधर शिफ्ट होगा, ये डबल बॉन्ड इधर शिफ्ट हुआ, बस अपने नेक्स्ट पोजीशन पे शिफ्ट होते जाएंगे। ये वाला पार्ट इधर, ये इधर और ये इधर। तो ये बन गया हमारा एक polymer. तो इसका नाम क्या होगा? इसमें दो अलग-अलग मोनोमर यूज हो रहे हैं, ब्यूटाडाइन और यहाँ पे एक्राइलोनाइट्राइल। <coughs> इसको कहेंगे हम बूना एन। अब लेते हैं बूना एस। तो बूना एस में भी क्या चीज़ है? सेम है पहला मोनोमर और दूसरा वाला क्या होगा? S for styrene.
ड्रॉ करते हैं, ऐसे चार कार्बन लिया, स्टायरीन मतलब बेंजीन। तो क्या करना है, डबल बॉन्ड को शिफ्ट कराते चलना है। डबल बॉन्ड बीच में था, मैं सॉरी कोने कोने में था, तो ये इधर आ गया, ये इधर, इसका डबल बॉन्ड, तो इसे क्या बोलेंगे हम लोग, बूना एस। जो बूना एस है उसका यूज़ क्या है, ऑटो टायर में, फुटवियर कंपोनेंट, केबल, इंसुलेशन। इस केस में किसके साथ हीट करेंगे, सोडियम के साथ। तो यहाँ पे जो polymerisation कंडीशन लिखा है, अगर वो साथ साथ पढ़ते जाएंगे तो अच्छा है। ये हो गया, हमने सिंथेटिक के कितने देख लिए हैं, बूना एन, बूना एस, नियोप्रीन और एक था सिस ब्यूटाडाइन। ये थे हमारे सारे rubber natural and synthetic. Next class में हम लोग देखेंगे अमाइड वाले पॉलीमर्स।